वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman जब बजट पेश करने संसद पहुंची तो उनके हाथ में अटैची की जगह लाल पोथी थी, जबकि परंपरा रही है कि जब भी वित्त मंत्री बजट पेश करने संसद पहुंचे तो उसके हाथ में अटैची हुआ करती थी। Nirmala Sitharaman से पहले अरुण जेटली ने जब बजट पेश किया था तो उनके हाथ में अटैची हुआ करती थी। जेटली की जगह जब पीयूष गोयल ने बजट पेश किया तो वो भी अटैची लेकर बजट पेश करने पहुंचे। यू पी ए सरकार के दौरान पी चिदम्बरम भी अटैची लेकर बजट पेश करने जाते थे। वहीं अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के वक्त यशवंत सिन्हा भी अटैची लेकर बजट पेश करने गए थे। मतलब आजादी से लेकर अब तक अटैची लेकर बजट पेश करने की परंपरा रही है, मगर इस परंपरा को Nirmala Sitharaman खत्म करती नजर आई। Nirmala Sitharaman के हाथ में लाल पोथी नजर आई। मोदी सरकार ने इसे गुलामी की परंपरा से मुक्ति बताया है। आपको बता दें, भारत में जो व्यापारी हैं वो अपने हिसाब किताब का रजिस्टर रखते हैं, जिसकी जिल्द लाल रंग की होती है और लाल पोथी से कहीं ना कहीं Nirmala Sitharaman ने बजट को देश के व्यापारियों से जोड़ने की कोशिश की है, क्योंकि देश की अर्थव्यवस्था में अहम योगदान व्यापारियों का ही है, जो देश की उन्नति में भागीदारी निभाते हैं। शायद इसीलिए बजट को इस बार नाम बदलकर बही खाता रख दिया है, ठीक वैसे ही जैसे व्यापारी अपना हिसाब बही खाते में रखता है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.